जय हिंद, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपके कमेंट्स का जवाब देने के लिए आया हूँ। एक वीडियो मैंने बनाया स्पर्श पेंशन पोर्टल में माइग्रेशन के ऊपर, पेंशन के सैंक्शन से लेके डिसबर्समेंट तक और स्पर्श में माइग्रेशन होने के बाद क्या-क्या कार्रवाई एक पेंशनर को करनी है उसके बारे में। और उसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कुछ एक ऐसे कमेंट आए जो कि सभी पेंशनर्स को जानना जरूरी है। देखिए, पहला कमेंट आया मनोज कुमार जी का। उन्होंने कहा, ID password is not coming, there is migration in August. अगस्त में ही इनका माइग्रेशन हुआ है और इनकी पेंशन 30 अगस्त 2023 को इसके, इनके खाते में क्रेडिट हुई है। तो जिनका भी अगस्त में माइग्रेशन हुआ है उनका Username और Password सितंबर महीने के दौरान कभी भी आ सकता है। थोड़ा सा उनको इंतज़ार करना पड़ेगा। माइग्रेशन से 2 या 3 हफ्ते तक वेट करना होता है Username और Password के लिए। कभी-कभी जल्दी भी आ जाता है, लेकिन जैसे ही आपका पूरा पेंशन डाटा स्पर्श के प्रोफाइल में फीड होने के बाद जो ऑफिशियल्स है PCDA के, 3 स्टेज पे वेरिफिकेशन होता है। वेरिफिकेशन होते ही आपका Username और Password आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर आ जाएगा। दूसरा कमेंट आया है मोहन सिंह जी का। इनका कहना है कि क्या साइबर कैफे वालों को Username, Password और ओटीपी देने से कोई फ्रॉड हो सकता है? मैं बताना चाहता हूं, हो सकता नहीं है, फ्रॉड हो चुका है। हमारे ही बीच में एक पेंशनर ने साइबर कैफे के ऊपर जाकर Username और Password दिया और जब वो अपने घर पहुंच गए तो उनके स्पर्श के पोर्टल में उनका Username और Password यूज करते हुए उनकी बैंक डिटेल को ही बदल दिया। उसके बाद 3-4 महीने तक उन पेंशनर के खाते में पेंशन नहीं आई तो उन्होंने शिकायत की। शिकायत करने के बाद पता चला कि उनके पेंशन पोर्टल में जो Bank Account डिटेल्स है उनमें किसी और का ही Bank Account फीड किया हुआ है और ये काम किया साइबर कैफे वाले ने। उसने अपने ही एक रिलेटिव का Bank Account डिटेल पेंशनर के स्पर्श प्रोफाइल में अपडेट कर दिया और पेंशन किसी थर्ड पार्टी के अकाउंट में जाने लगी। तो फ्रॉड नहीं, बड़ा फ्रॉड हो सकता है। जब कभी भी आप cyber cafe, common service centre या कहीं पे भी आप अपना स्पर्श प्रोफाइल लॉगिन कराएं तो आप खुद वहां पे Username और Password एंटर करें और जो ओटीपी आता है वो ओटीपी आप खुद ही एंटर करें। और जब काम पूरा हो जाता है तो आप उस वेबसाइट से, स्पर्श के प्रोफाइल से लॉग आउट खुद करके आएँ। ज्ञान रहे, इस लॉगिन के दौरान सेव Password भी गूगल द्वारा पूछा जाता है, तो आप उसको हमेशा डोंट सेव के ऊपर ही क्लिक करें। अगला कमेंट है सर, मैंने अकाउंट ट्रांसफ़र कर लिया S B I to S B I, मैंने स्पर्श थ्रू पेंशन आता है सर, अब क्या करना पड़ेगा सर, प्लीज़ कमेंट सर। इनका कहना है कि इन्होंने अपना Bank Account जिसमें स्पर्श से पेंशन आती थी वो S B I to S B I transfer कर लिया, एस बी I की एक ब्रांच से एस बी I की दूसरी ब्रांच में ट्रांसफ़र कर लिया। इसके लिए आपको स्पर्श के प्रोफाइल में लॉगिन करना है, बैंक डिटेल्स में जाना है और वहाँ पे जो आपकी current State Bank of India की ब्रांच है जिसमें आपने अकाउंट ट्रांसफ़र किया है उसमें आईएफएससी कोड को चेंज कर देना है। इतना ही काम आपको करना है और अपनी रिक्वेस्ट को सबमिट कर देना है। PCDA इस रिक्वेस्ट को अप्रूव करेगा और आपका Bank Account डिटेल्स स्पर्श के प्रोफाइल में भी अपडेट हो जाएगा। एक मोहन सिंह जी का और कमेंट आया, इनका कहना है कि सर ईमेल आईडी में मैसेज आएगा या नहीं, Username और आईडी कितने दिन में आएगा। माइग्रेशन के दो से तीन हफ्ता तक इंतज़ार करना है। दो से तीन हफ्ते में Username और Password आ जाता है। कुछ एक एक्सेप्शनल केस में ये समय ज़्यादा भी लग सकता है, लेकिन मोस्टली इस टाइम फ्रेम में आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर ये Username और Password आएगा, ईमेल आईडी के ऊपर Password और Username नहीं आएगा। तो अपने मोबाइल को हमेशा एक्टिव रखें, चालू हालात में रखें। जिस मोबाइल नंबर पर बैंक ने आपको मैसेज भेजा कि आपकी पेंशन का माइग्रेशन स्पर्श में हो चुका है, उसी मोबाइल नंबर पर Username और Password भी आएगा। एक कमेंट यहाँ पे किया है उमेश जाजी ने। इनका कहना है कि इन्होंने 20 सितंबर 2022 को पीडीवी कराया था, लेकिन मेरे स्पाउस का डेट ऑफ बर्थ अपडेट नहीं हुआ, जबकि Aadhaar and PAN up to date है। यानी पीडीवी के बाद इन्होंने अपने स्पाउस का डेट ऑफ बर्थ अपडेट किया होगा, जो कि स्पर्श के प्रोफाइल में पेंडिंग है। इनका कहना है कि वो अपडेट नहीं हुआ है। या फिर ऐसा हो सकता है कि इन्होंने पीडीवी करने के बाद Manage Profile के ज़रिए स्पाउस का डेट ऑफ बर्थ अपडेट नहीं किया। स्पष्ट नहीं है कमेंट, मैं दोनों का जवाब दे देता हूं कि आपकी सर्विस रिक्वेस्ट यदि पेंडिंग है तो आपको वेट ही करना होगा। जब आपका record office date of birth को अप्रूव करेगा तो स्पर्श के प्रोफाइल में अपडेट होगी। यदि आपने पीडीवी के बाद Manage Profile के जरिए डेट ऑफ बर्थ को अपडेट नहीं किया है और आपकी जो डिस्चार्ज बुक है उसके मुताबिक आप डेट ऑफ बर्थ अपडेट करना चाहते हैं तो आप Manage Profile में फैमिली डिटेल में जाके एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हुए डेट ऑफ बर्थ को अपडेट कर सकते हो।
एक यहाँ पे और कमेंट आया है, इनका कहना है कि sir when PCDA website link is not available please make a video regarding PCDA pension website working. March 2023 से लगातार PCDA की वेबसाइट इस कारण से बंद पड़ी है क्योंकि उसका सिक्योरिटी क्लियरेंस सर्टिफिकेट नहीं मिल पा रहा है। और इसके बारे में हमारे कई वेटरन ने सीपीग्राम के जरिए कंप्लेंट डाली तो जवाब ये आया कि टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से एनआईसी को बता दिया गया है और वेबसाइट जैसे ही चलेगी सबको सूचित किया जाएगा। तो वेबसाइट जब चलेगी तो सबको ही पता चल जाएगा, लेकिन PCDA का कहना है कि टेक्निकल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये वेबसाइट नहीं चल रही, नहीं चल पा रही है और ये टेक्निकल प्रॉब्लम अभी तक दूर भी नहीं हुई है। एक कमेंट और आया यहाँ पे, इनका कहना है कि मैनुअल Life Certificate में ग्राम पंचायत से सिग्नेचर करा सकते हैं। बिल्कुल, हेड ऑफ the panchayat से आप मैनुअल Life Certificate में सिग्नेचर करवा सकते हो। तो साथियों, इस प्रकार मैंने उन कमेंट का जवाब दिया जो कमेंट, जिनका कमेंट का जवाब सभी के लिए लागू है। अभी स्पर्श में फिर से माइग्रेशन होना शुरू हो चुका है, इसलिए जिन पेंशनर्स का स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है वो हमेशा अपने मोबाइल को चालू हालत में रखें। कभी भी आपको Username Password मिल सकता है, जिसके बाद आपको जितने भी डिक्लेरेशन है वो एक्सेप्ट करनी होगी। और इसके बीच में आपको माइग्रेशन का मैसेज भी आएगा, माइग्रेशन की आईडी भी आएगी, स्पर्श का पीपीओ नंबर भी आएगा और आपकी पेंशन क्रेडिट का मैसेज भी आएगा। इन सब के लिए आप बने रहिए आगे की जानकारी के लिए Sainik Samachar Bharat चैनल के साथ। जो भी इस पर से जुड़ी हुई जानकारी है वो इस चैनल के ऊपर अवेलेबल है, आप एक बार विजिट करें, देखें और जो भी आपको ज़रूरत हो वो वीडियो आपको मिल जाएगा, आप सर्च करें। इस वीडियो में इतने साथियों, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे जुड़ी हुई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।